Gautam Gambhir टीम में ज़्यादा दिन टिक नहीं पाएंगे, ये बोल हैं Joginder Sharma के। वही Joginder Sharma जो 2007 T20 World Cup में एक बहुत अहम भूमिका निभाई थी, या यूँ भी कह सकते हैं कि वो जो एक ओवर उन्होंने डाला था उस ओवर की वजह से team India T20 world cup के इनॉग्रल सीजन की चैंपियन भी बन पाई थी। Joginder Sharma ने एक स्टेटमेंट दिया है एक पॉडकास्ट में, और उन्होंने Gautam Gambhir जो कि अभी-अभी head coach बने हैं टीम India के, उनके ऊपर एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है। चलिए उनके स्टेटमेंट पर नज़र डालते हैं। Gautam Gambhir टीम को संभालने वाला है, लेकिन मेरा ये मानना है कि Gautam Gambhir ज़्यादा लंबे समय तक टिक नहीं पाएगा, क्योंकि Gautam Gambhir के अपने ही कुछ फैसले होते हैं। हो सकता है किसी प्लेयर से मनमुटाव हो जाए। मैं Virat Kohli की बात नहीं कर रहा हूँ। Gautam Gambhir के फैसले कई बार ऐसे हो जाते हैं कि दूसरों को पसंद नहीं आते। Gautam Gambhir सीधी बात करने वाला है, वो किसी के पास जाने वाला नहीं है। Gautam Gambhir चापलूसी करने वाला बंदा भी नहीं है। उसको क्रेडिट देने वाले हम लोग हैं। वो अपना काम करता है, सच्चे दिल से करता है, बड़ी ईमानदारी से करता है। ये बोला है Joginder Sharma ने Gautam Gambhir के बारे में। आप सबको ही पता होगा कि Gautam Gambhir का जो नेचर है वो किस तरह का है। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड प्लेयर रहे हैं वो, और अब जब टीम India के head coach ही बने हैं तो भी उनकी अलग-अलग स्ट्रेटजीज हमें देखने को मिल रही है। कभी टॉप ऑर्डर का बैटर आके ओवर डालने लगता है, जैसे कि पहले ओडीआई की अगर हम बात करें तो वहाँ पे शुभमन गिल से ओवर करवाया गया था, जो कि बिल्कुल ही अलग चीज़ थी। और उसके बाद से अगर आप T20 आई की भी बात करें तो वहाँ पे सूर्यकुमार यादव और रिंकू सिंह से लास्ट के ओवर डलवाए गए थे, जो कि ये भी बहुत ज़्यादा अलग चीज़ थी, किसी ने एक्सपेक्ट तक नहीं किया था। तो Gautam Gambhir के एरा में चीज़ें बदलने लगी हैं। शायद इसी वजह से Joginder Sharma ने ये स्टेटमेंट दी है कि शायद Gautam Gambhir जो हैं वो टीम India के head coach बन ज़रूर गए हैं, लेकिन वो ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाएंगे, क्योंकि जब इंसान अपनी मर्ज़ी की करता है तो वो लोगों की आंखों में खटकने लगता है। और Gautam Gambhir स्टार्टिंग से ही उन्हें बहुत सारे प्लेयर से कंपेयर किया जाता है, उनकी बहुत सारी वीडियोस वायरल की जाती है, बहुत सारी उन्होंने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दिए जो अभी भी सोशल मीडिया पे पड़ी है, जिसकी वजह से लोग उन्हें ट्रोल करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन अब Gautam Gambhir एरा शुरू हो चुका है। हालांकि Joginder Sharma की ये स्टेटमेंट है, लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि Gautam Gambhir कितने टाइम तक टीम India में टिकते हैं या फिर नहीं, क्योंकि उनके कार्यकाल की बात करें तो 2027 तक Gautam Gambhir को as a head coach serve करना है टीम India को। और इससे पहले राहुल द्रविड़ थे head coach, उन्होंने जब इस्तीफा दिया तो फिर Gautam Gambhir का एरा जो है वो शुरू हुआ। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।